तो आप बता पाएंगे उस चीज़ को जैसा कि पिछली मिटिंग में आप देखें रंजी सर बिल्कुल गाइनो कॉफी का टेस्ट आपका बेडी फुएल का टेस्ट खोल करके कड़ाया दिखाया तो यह एक सही तरीका है तो आईए अस्वा कॉफी के बारे में हम जाने क्या है अस्वा कॉफी किस तरीके से यह काम करेगा और इसके अंदर क्या-क्या फायदे हो सकते हैं कॉफी के और यह भी जानेंगे कि दूद से क्या-क्या नुक्सान हो सकता है दूद वाली चाय जो होती है दूद नहीं दूद वाली चाय उससे आप अगर पीते हैं तो उसका भी बहुत बड़ा सरीर के उपर एफेक्ट पड़ता है कब पीना चाहिए किस तरीके से पीना चाहिए तो यह हमारा एक पोस्टर है उके लाइफ के ने जो जारी किया है हमारे प्रोड़क के लिए आपको दिख रहा होगा तो यह है अस्वा कॉफी अस्वा कॉफी का मतलब सौट में लिखा गया है अस्वगंधा कॉफी, बहुत बरा नाम हो जाता अस्वगंधा, इसलिए अस्वा कॉफी सौट में इसका इस्तमाल किया गया है, और लिखा हुआ है एक कॉफी टू वेक अप दबडी, यह एक ऐसा कॉफी है जो आपके सरीर को जगा देगा जैसे वेक अप इन दा मॉर्निंग हम लोग सुबा सुबा उठते हैं उस तरीके से ये बड़ी को जगाने वाला आपके सरीर को जगाने वाला एस्व कॉफी है और इंडिया में पहली बार अस्वगंधा के साथ कॉफी लॉंच हुआ है कॉफी तो आप यूज कि अस्वगंधा की बात करें तो उसका नाम है के एसे म 66 के एसे म 66 अचा यह ऐसा नाम क्यों है तो इसके बारे हम बात करेंगे और इसका नाम आप सुने होंगे अस्व कॉफी का मतलब यह हुआ अस्वगंधा के साथ कॉफी और कौन सी अस्वगंधा यह नॉर्मल अस्वगंधा नहीं है जो वर्ल्ड बेस्ट अस्वगंधा है जिसको बोलते हैं के एसे म 66 जिस तरीके से वर्ल्ड बेस्ट जिंसिंग है वर्ल्ड बेस्ट एलो बीड़ा है उसी तरीके से जो अस्वगंधा की सबसे बहतरीन वेरैट यना चाहेंगे तो एक KSM एक अमेरिका के कंपनी है के एसम अमेरिका कंपनी है और 66 का मतलब यह है कि 66 बार अलग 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 देशों में अलग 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 जाती के के लोगों पर अलग अलग धर्म के लोगों पर अलग अलग मौसम में 66 बार ट्रैल किया गया, उन पे परयोग किया गया कि असवगंदा का क्या असर पढ़ता हैं उनके सरीर के उपर. किसी को ठंडे परदेश में दिया गया, कोई ऐसा कंट्री को चुना गया जहां बारिस बहुत जादा होती है, कुछ ऐसे कंट्री को चुना गया जहां गडमी बहुत जादा होती है, कुछ ऐसे कंट्री को चुना गया, जहां पे केवल बारों महीने ठंडा ठंडा होता है, बर क्या गया और उनको 14 साल तक 14-year तक उन पर एक्स्पेरिमेंट किया गया कि इनको देने से अस्वगंधा किया फायदे क्या नुकसान उसको बोलते हैं क्लिनिकल ट्रायल अर जो अमेरिका के कंपनी है जो वर्ल्ड बेस अस्वगंधा बनाती है उसने 14 साल तक 66 देश के लोगों पर पड़ियोग किया और पड़ियोग करने के बाद ये देखा गया हर बार हर clinical trial में इसका result बिलकुल सेम है चाहे किसी भी ब्यक्ति को दिया जाया चाहे किसी भी जाती के धर्म के चाहे किसी भी reason के लोगों को दिया जाया इसका effect एक जैसा है और वो बोला जाता है ऐसे प्रपर्टी ऐसे प्रोड़क्ट को बोलाता है adaptogenic प्रपर्टी adaptogenic आपने सुना होगा adaptogenic का मतलब ये होता है adapt करना किसी भी बौसम के हिसाब से आपके बड़ि को तयार कर देना wake up in the morning जो लिखा होता wake up of the body लिखा होता इसका मतलब ये है कि आपके सरीर को उस environment के according adjust कराएगा हर मौसम में इसको suit करा देगा आपको ठंडा में इस्तमाल करेंगे ठंडे की तरह आपके बड़ि से protect करेगा गर्मी में इस्तमाल करेंगे गर्मी से protect करेगा यानि हर season में आप इसको इस्तमाल करते हैं हर reason में इस्तमाल कर सकते हैं कैसा भी मौसम हो इसका एक जैसा प्रवर्टी है यानि आपके सरीर को उस environment में adjust करने के लिए ready कर देगा ये है KSM 66 अस्वगंदा adaptogenic यानि हर मौसम में आपको adjust करा देगा पहला फायदा है और KSM 66 का मतलब है ये एक ऐसी कंपनी है जो अस्वगंधा को तयार करने में उसको बनाने में patented technology का इस्तमाल करती है US का patented technology है और इसका कहना ये है कि bioavability जो होता है किसी भी चीज का bioavability का मतलब क्या होता है जो लिखा हुआ है bioavability form of अस्वगंधा यानि कि कोई भी चीज अगर extract की जाती है कोई भी चीज बनाई जाती है तो उसके अंदर active molecule कितना है आप खाना खाते है आप उस खाने से कितना गुलकोज मिलता है वो गुलकोज जाके सेल में डाइगेस्ट होता है तो वहां से ATP कितना जनरेट होता है कितनी इनरजी मिलती है इसको scientist measure करता है उसको बोलते हैं bioavability किसी भी product में उसकी potency कितनी है निकाल तो लिया हमने अस्वगंधा बना तो दिया लेकिन bioavability उसकी active compound कितने है यह भी बहुत बड़ा मायने रखता है तो bioavability जो है इस KSM66 का इस hubs का सबसे ज़ादा है जो अस्वगंधा तयार करने के लिए कंपनी ने KSM66 ने यूनिक extraction process को तयार किया यूनिक तरीके से इसको अलग तरीके से कुछ अलग हट करके इस अस्वगंधा को तयार किया इस company ने उस system को यूनिक process को बोलते है green chemistry green chemistry एक word है अब google में डालेंगे थोड़ा समझेंगे जानेंगे बार-बार हमारे scientist भी इस्तेवाल करते है green chemistry green technology इसका मतलब यह हुआ कि इस अस्वगंधा को extract करने के लिए अस्वगंधा के जो molecule है उसमे capsule में या coffee form में डालने के लिए कोई भी chemical का इस्तमाल नहीं हुआ है बहुत सारे चीजों को process करने के लिए fermentation करने के लिए उसको बनाने के लिए बरे सारे chemical से solvent से उसको धोया जाता है alcohol से उसके root को धोया जाता है अस्वगंधा जो normal होता है यानि कि जब अस्वगंधा आया अस्वगंधा क्या है एक पौधा है प्लांट है उसका root इस्तमाल होता है root ज़्यादा उसका फायदे मंद है तो KSM 66 ने सिर्फ और सिर्फ केवाल root का इस्तमाल किया है कोई leaf और कोई stem का इस्तमाल नहीं किया है यानि कि pure extract form लिया है और अस्वगंधा को निकालने के लिए उसके जड से उसके molecule को निकालने के लिए कोई भी chemical का इस्तमाल नहीं किया उसको दोने के लिए उसको और भी process करने के लिए कोई alcohol और कोई chemical का इस्तमाल नहीं हुआ है लैब में जनरली alcohol से, chemical से, बहुरे सारे solvent से धो दिये जाते हैं लेकिन इस case 66 ने, इस company ने क्या किया? Green chemistry का इस्तमाल किया, कोई chemical, कोई alcohol का इस्तमाल नहीं किया गा, इसको तयार करने में इसके root को पानी से धोने के बाद दूद से धोया जाता है अगर आप इसके lab को देखें, आज दुनिया में हर चीज आप बैठे देख सकते हैं एक site है, आप डालेंगे ksm66.com, एक अमेरिका की company है okay live care एक patented इंडिया में बेच रही है ksm66 direct selling में लेकिन ये product actually अमेरिका बनाता है, वहाँ के lab से आता है तब डालेंगे ksm66.com, तो उसमें पूरा process बताएगा कैसे खेती होती है, कैसे जर की कटाई होती है, कैसे गंटिनर में pack होता है कैसे lab में process होता है, कैसे इसके जरों को दूद से धोया जाता है अलकोहल और chemical से नहीं धोया जाता है, और जब दूद से धोया जाता था उसके जित्ते impurities है, खतम हो जाते है और बेहतरीन form में KSM आपको मिलता है, उसको बोलते है green chemistry किसी भी product को extract करने के लिए, बनाने के लिए कोई chemical का इस्तमाल नहीं हुआ है, उस process को बोलते है green chemistry, तिस चीज को भी याद रखे कि KSM 66 ने green chemistry यानि कि कोई chemical alcohol का इस्तमाल नहीं किया तयार करने में, दूद से इसके जरों के धुलाई होती है, फिर वहाँ से जब इस तरह से निकलता है तो हाई molecule निकलता है और 5% मिथिल वायर्स आपको मिलेगा, देखिए हर प्रोड़क का हर चीज मेडिशिनल नहीं होता है और एक्टिव चीज को वह मेजर कर लेता है आसके रेट में बैग्यानिक साइंटिस्ट जैसे हल्दी का सबसे गुनकारी चीख होता है करकुमीन अब क्या है हल्दी से करकुमीन निकालके उसका टैब्डेट बना दिया पाउडर मार्केट में छोड़ दिया अब हल्दी का पाउडर आप खा रहें उसमें कोई गुनी नहीं है कोई हल्दी का मेडिसिनल परपरटी नहीं है उसका सारा अच्छा चीज निकाल लिया गया, उसी तरीके से हल्दी पाउडर आप यूज कर रहे हैं या कोई भी चीज से यूज कर रहे हैं, उसके अंदर कितना एक्टिव कंपोनेंट है, तो हमारा जो KSM 66 है, उसके अंदर 5% मिथनोयड होता है, मार्केट का जो मार्केट का लेंगे और एक अस्वगंदा अगर आप KSM वाला लेंगे, वो 20 मार्केट के टबलेट्स के बराबर है, अगर आप बजार से डाबर, हिमालिया, वैदनाथ, पतांजली के अस्वगंदा खाते हैं, 20 डबबा खाएंगे और KSM 66 का एक डबबा खाएंगे, आपको सेम फैदा मिलेगा, यानि 20 गुना ज्यादा पोटेंसी है, 5 परसेंट इसका मेथनोाइड से, एक्टिव कॉम्पोनेंट इसके ज्यादा है, अब KSM 66 के बारे में आप जानगे कि यह रूट का इस्तमाल करता है, कोई केमिकल का इस्तमाल नहीं करता है, और ग्रीन केमेस्ट् आपने यह जाना, यह अलग कैसे है, यह किस तरीके से अपने पोड़क को बनाता है, और KSM 66 के फायदे क्या है, बेनिफिट्स के बात करें, तो क्लिनिकल ट्राइल में यह प्रूव हुआ है, क्लिनिकल ट्राइल क्या मतलब, आदमी के उपर इसका ट्राइल किया गया है, उस के stress level को, आज के देट में दुनिया में सबसे बड़ी बीमारी दिखता नहीं है, लेकिन वो है चिंता, stress, depression, mood, चिर्चिरापन, इसका कोई बड़ा रोल नहीं है, कि हाँ आपको पता नहीं चलेगा बड़ी बीमारी हो गई है, लेकिन बड़े बुजर्ग बोलते थे चिंता चिता के समान है, चिंता जो है, चिता के समान है, जो चिंता करेगा वो चिता पर लेट जाएगा, क्यों बोले जाता था, यह मुहावडा क्यों दिया गया है, तो कि चिंता करेंगे, stress में होंगे, तनाओ में होंगे, सारी बीमारियां आपके अंदर आ जाएंगे, परिसान ह के लिए अस्ट्रेश को कंट्रोल करेगा एंजाइटि जो बार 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 बुस्टा जाता है उस lament कई लाँग णे सृक्रा करता बहुत किसी भी बात पर BP उसका हाई हो जाता है उसको आप ये KSM 66 का कॉफी दीजिए या KSM 66 का हमारे पास टैबलेट भी है तो बेहतरीन और OK Life उस तरफ जा रही है कि आपको हम nutrition दें आपको supplement दें लेकिन आपको पता ना चले कि आपने supplement लिया है यानि beverage form में liquid form में कुछ juices में कुछ आपके कॉफी चा जबाना धीरे-धीरे खतम हो गया दाओं में आप किसी को supplement भी देते हैं तो उसको लगता है कि मेरे को दवा खिला रहा है अब किसी को बोल दिया kidney fuel दो सुबा दो साम तो उसको लगता है बाव अभयंकर भी मारी हो गई है टैबलेट कैपसूल को लोग दवा ही समझते हैं त प्योड भी करेंगे लेकिन beverage form में liquid form में sip sip करके आप ले सकते हैं चाय कॉफी की तरह हसी मजाक में आपके अंदर supplement चला जाएगा तो कॉफी के रूप में अस्वगंधा का इस्तमाल किया गया तो यह stress को बहुत अच्छा आपको कंट्रोल करेगा उसके बाद अगर किसी को memory loss हो रहा है बहुत जल्दी जल्दी चिरचिर आपन और memory भुलने की भी मारी जिसको है अगर किसी का हाथ कापता है सरीर कापता है brain और body का coordination ठीक नहीं है ताब memory बरहने में भी बहुत बढ़िया काम करता है यह आपके strength को muscles को भी अच्छा रखता ह है आपका ease बहुत जल्दी बर रहा है जुडिया पर रही है उस aging process को भी बहुत कम करता है और आपके sexual performance को भी बहुत बढ़ी आस्वगंदा का नाम आते ही लोग को दिमाग में जाता है कि यह sexual का कुछ product होगा अच्छा मेरे को energy देगा ताकत देगा वो बात तो है ही लेकिन उससे उपर भी यह बात है कि यह आपके stress को बहुत अच्छा दिमाग को बहुत अच्छा रिलेक्स करता है और दिमाग रिलेक्स होगा आप happy रहेंगे तो सब काम अच्छा लगेगा दुखी-दुखी में चिर-चिरापन में कुछ काम अच्छा नहीं लगता तो इसके अश्वगंधा पर के समेल नहीं आती है अश्वगंधा के खेती के लिए सबसे बहतरीन जगा उसको बोलते हैं जिस मिठी में घोरे के यूरीन यानि घोरे के पेसाब जैसा एसमेल आए वहाँ अगर अस्वगंधा की खेती की जाती है तो वहाँ उसका एक्टिव कंपोनेंट्स बहुत उच्छे होते हैं और वो एडिया राजस्थान का कुछ एडिया जहां पर अस्वगंधा बहुत उच्छे तरीके से होता है इसलिए उसका नाम पढ़ गया अस्वगंधा यानि घोरे जैसी एसमेल घोरे जैसी महक उस मिट्टी से आती है और उस मिट्टी में अगर आप अस्वगंधा लगाएंगे तो वह बहुत बेश्ट तरीके का होता है तो यह है के आपके टेंशन को स्ट्रेस को आपको एक मसल्स देग इसका एस्ट्रेक्ट मिलाया है और हर पाउच में पाउंसो एमजी आपको के एसम 66 मिलेगा 500 एमजी यह जो डब्बा देख रहे हैं यह बहुत बरा डब्बा है और इसके अंदर 30 पीस हैं से से हैं 30 छोटे छोटे पीस है इसके अंदर और आपको क्या करना है इसको खोलना है आप चाहें तो अगर दो लोग है तो एक खोल के भी दो लोग अराम से पी सकते हैं मैंने कई बार ट्राई किया घर पे आया था हम लोग हस्बेन वाइब दोनो बहुत अच्छे तरीके से एक में बन जाता है दो कप आप वैसे बहुत कड़क पीते हैं बहुत जादा आपको मतलब वह चाहिए कड़क कॉफी बनानी है तो आप एक इस्तमाल करें आप दो भी बता बना सकते हैं तो इस तरीके से हम इसके उपर ही बात करेंगे आपको बना के भी दिखाएंगे तो सर्थोरा पानी गरम करिए और पुरा दिखाय है तो यह अस्व कॉफी के बारे में है हमारा आपने देखा इसको हम आपको वीडियो में बना करके टेस्ट करके भी दिखाएंगे किस तरीके से बनता है दूद तो नहीं है विलेवर होटल के अंदर हम आपको ब्लैक कॉफी बना के आज दिखाएंगे किस तरीके से होता है लेकिन उससे पहले हम चाहेंगे मॉर्निंग के टाइम में आप लोग दूध वाली चाय जो होती है मिल्क टी होती है उसको एव वाइट कीजिए ये बहुत खतरनाक है दूध वाली चाय खाली पेट पीते हैं तो ये गैस भगाता नहीं है गैस और बनाएगा आप बोलते हैं बात्रूम क्लियर नहीं हो रहा है चाय पी लेते हैं थोड़ा प्रेसर आजाएगा ये और प्रेसर को गरबर करता है तो आपके पेट के अंदर जितने भी गुड बैक्टेरिया है अच्छे वाले बैक्टेरिया है मिल्क टी पीते ही वो खतम हो जाते हैं हाँ खाना खाने के गंटे आदे गंटे बाद मैं भी पीता हूँ लेकिन कोशिस करना है कि इम्टी एस्ट्रमक मिल्क टी ना पीए ये गुड बैक्टेरिया को बिल्कुल खतम कर देता है अगर आपको दूद के चाय का अगर आपको नुक्षान देखना है समझना है तो आप चाय बनाईए एक केजी दूद लीजिए एक केजी दूद के अंदर एक चम्मच आप चाय डाल के देखे दूद वाली एक चम्मज भी एक लिटर दूद में अगर आप वो चाय डाल देंगे तो वो दूद की कभी भी दही नहीं बन सकती है कहा जाता है दही के अंदर कर्ड के अंदर लॉट्स ऑब बैक्टेडिया होता है अगर आप रोज एक कटरी दही खाते हैं कभी बीमार नहीं होंगे कभी आप वो दही नहीं जमा सकते हैं एक चम्मज चाय एक लीटर दूद के गुड़ बैक्टेडिया को खतम कर सकता है हाला कि हम चाय बेजते हैं हमारी कंपनी में ऐसा नहीं हम मना क्यों कर रहे हैं पहले हमारा बिजनेस नहीं पहला हमारा प्रायरिटी है आपका हेल्थ आप चाय लेंगे हमारा भी भी बढ़ेगा फूप चाय भरबर के पीजिए लेकिन जो चीजे नुपसाम देने वाली है ब्लैक टी पिए लेमन टी पिए मिल्क वाली दूद ना पिए और इस गाइनो कॉफी का अल्टरनेट भी बहुत सारे हमारे पास प्रोड़क्ट हैं अभी हम बनाएंगे लेकिन आपको हम बता दें कि अगर आप आस्व कॉफी टेस्ट किया अगर इसका टेस्ट अच्छा ल कि अगर आप एक अपर कफी गाइनो कॉफी घिन्सिंग के साथ एक कोफी यह भी आपको गाइनोव नहीं से अग बहुत ताकतत देगा शलीर में जितने भी आ त्न भी मोलिकुल आपको गाइनो कॉफी इस्तमाल कर सकते हैं तो इस तरीके से आपको हम बताएं किस तरीके से आगे का बात चलेगा इस सेशन को हम यहीं इस्टॉप करके हम चाहेंगे कि तो यहीं पर हम देते हैं आपको हम दिखाएं कैसे तयार होगा इस तरीके से यह साइद लगता है कि आपको दीख रहा होगा तो इसे बहुत सारे लोग ट्राइ किया होंगे देखें होंगे तो यह हमने ग्लास लिया है और अस्व कॉफी कहां पर है इस तरीके से यह से से आता है यह पाउच है एक डब्बे में तो 30 होता है और इस तरीके से यह है आप चाहें तो इसको यहां पर लूट है यहां पहुति के सब्सक्राइब करता है इसमें पाउडर को डाल सकते हैं और आप अगर चाहें तो चीनी भी डाल सकते हैं नहीं तो आप ऐसे भी कर सकते हैं आपके ऊपर डिपेंड करता है यह है है और इस तरीके से आप इसमें यह पावडर को डाल सकते हैं एक में पॉर्बाद इस में पाउडर देखा है , आपको लगेगा इसमें थोड़ा मिल पाउडर vain और बिलकुल आपका देखिए कॉफी रेडी है देख रहे हैं अपने सब्सक्रमाब दीऊ हो झाल को तो एक पावडर्स को मिला हुआ है। आप पना करें रेड्कात्व łदु जाने घ् t लेकिन इस तरीके से अपर बैंगे कुछी को रंजी सर से धोड़ा से से ठीन को करें रंजी सर को दहलताने हैं धन्यवाद सर्राइली में आपने तो अस्व कॉफी पिशलब söyleye करके एक माहॉल बना दिये हैं एक पार्टी कर लिये हैं, और संजे सर्कमानिय इस में सामिल करके है। रिएली मैं असोक उफी सर मैं भी जब से लिया हूं तब से मैं पी रहा हूं, और जो आप एस्ट्रेस की बात बता रहे थे, जो थोड़ा सा आप थकावट की बात बता रहे थे, रिएली मैं ये मतलब अभी इसे पहले फिल नहीं कर रहा था, लेकिन मैं ये चीज देख रहा तरफ कि मैं लगभग डेली काफी गारी चलाता हूं, ठकावट होती है, लेकिन उसके बापजूद में देख रहा हूं कि बहुत ज्यादा नहीं हो पाती है, जितना ज्यादा होना चाहिए था, यानि उतना सफर करने के बाद एक रियली में बहुत ज्यादा टैडनेस होना चा जहां भी रहते हैं, किलोमीटर के हिसाब से, और सुगा मॉर्निंग की पार साला के बाद जल्दी-जल्दी तयार हो करके फिर निकलना है, कई वार सही से खाना, खाना का क्या दोज है, खाना क्या सही तरीके से खापाते हैं, नहीं खापाते हैं, लेकिन फिर भी उस उस नहीं हो रहा है, लग रहा है कि ये असो काफी का ही कहीं कहीं सर कमाल है, ये लिए में बहुत बेहतर है, और सर मैं आपको ये बता दूं कि दोनों, जो आपने गयनों काफी अभी बता रहे हैं, मैं गयनों काफी और असो काफी लगवक दोनों ले रहा हूं, और ये कुछ आइसे customer होते हैं, सर जिल लोगों को इसका really में चाहते हैं कि कुछ अच्छा चीज मेले और हमारे पास ये एक unique है इंडिया का पहला इस तरह का coffee है, जो हमारे पास है, Okay Life Care में है, अच्छे customer को हम ये चीज दे सकते हैं, अच्छे कस्तेमर को हम यह चीज बता सकते हैं और वो लोग भी अच्छे प्रोड़ेट का कहीं कहीं तलास में रहते हैं बस हम वहां तक पहुँच नहीं पाते हैं और बहुत अच्छा और मैं आपको बता दू जो नीचे बच जाए लोग चाय की तरह छोड़ देते हैं और में अस्वगंधा के नीचे है इसको छोड़ना नहीं यह दा मच्छे से गुमा गुमा करके क्योंकि नीचे यह रह जाता है और वो कुछ नहीं है वो अस्वगंधा ह नहीं है के से मिए जब भी आप यह ग्लास को ऐसे मूव करें और कुछ भी छूटना नहीं चाहिए राम से अंदर ले ले और एक सिसे हमने डाला है एक पैकेट डाला और तीन लोग हम लोग इसको इसको दूद के साथ अगर कोई बनाते तो तो मार्केट का जो भी कॉफी फेल कर जाएगा लेकिन ऐसे भी लगता है कि हमकी लग दूद नहीं पीना नहीं चाहिए रियली में बहुत थैंक्स पॉर नारेवाल सर को कि जिन्होंने ऐसा बनाया और यह जिस घर में इसको पिला दिया जाएगा को अच्छे फैमली को तो फि लेट तक आपका मूड अच्छा रहेगा मतलब लगेगा कि तीन-चार घंटे उसका असर है आपके उपर यह नहीं क्या भी पिया और दो घंटे बाद फिर लगेगा कुछ पीना है आप सुबह में एक बार पी के देखेंगे आपको लगेगा कि 4-5 घंटे और किसी चीज की ज़रुरत नहीं है ऐसा इसका टेस्ट है ऐसा इसका एफेक्ट है तो सुबह सुबह आपको यह लेना चाहिए अस्व कफी आपका भी भी ले सकते हैं सुबह क्या कोई इसमें सी बात नहीं है कफी कभी भी ले सकते हैं सुबह में भी ले सकते हैं और हम यहीं आपसे रिक्व याओ खतम करेगा अच्छो कफी के बारे में आपने जाना इसको टेस्ट किजिए और पांसो एमजी आपको हर सेसे में मिल रहा है पांसो एमजी का यह के सम 66 है और तीन कप बना है और ऐसा नहीं है कि लग रहा है कि बहुत ज़्यादा पानी जैसा लगड़ा टेस्ट वैसे ही लगड़ा है सच में विभा मैडम बोली है कि चार पांच शे कप भी बनाया जा सकता है वह डाउट नहीं है इतना करक है तो आप अपने टेस्ट के कोडिंग इसका कम बेसी कर सकते हैं एक सेसे को दो बार तीन बार भी इस्तमाल कर सकते हैं और गाइनो कॉफी का क्या कहना है गाइनो डर्मा और जिंसिंग ये भी मूड फ्रेस करेंगा देखें कितने सारे ओप्संस है मेरे पास और फिर भी आप दूध वाली चाहें सुबह सुबह पिते हैं अच्छा सुबह सुबह अस्वगंधा जाए वो भी वर्ड बेस वगंधा आपके सरीड के अंदर वह अच जिसमें केसम 66 वाला कुण नहीं है अब आगे बात करेंगे अगर आपको ग्रीन टी पीना है वेट लॉस में जाना है तो बहुत बहुत मेरे पास प्रोडक्ट है और भी कोई कॉफी पीता है कोई चाय पीता है जब आप जाते हैं तो लोग कुषता है न सर कॉफी चाहिए क गाइनो कफी चाहिए कि ओके फिटनेश चाहिए ग्रीन टी चाहिए बता दो क्या चाहिए और तीनों पसंद नहीं है तो दूद की जिवी चाय पिला देंगे छोड़ेंगे नहीं कस्टमर नहीं छूटने वाला है तो यह एक ओके फिटनेस है सेकेंड में कारहा तयार इमु और एडवांस ग्रीन टी इसको बोलते हैं क्योंकि आप जो ग्रीन टी मार्केट से लेके आते हैं उसके अंदर सिर्फ ग्रीन टी होता है और एक डीप इस्तमाल करते हैं एक पैकेट जो इस्तमाल से से इस्तमाल करता है ग्रीन टी का एक कप ग्रीन टी पीते हैं तो फाइव m g g green t extract आपके सजरे़ में जानता है और 5 kg से इतना हल्ला होता है वेयट लॉस होता है वह के लाइफ के एक टैबलेट के अंदर 25 mg green tea है यहींमें है यहनि पांच मार्केट का 5 cup वुके फिंटनेस का एक टैबलेट एक कप बड़ा-बड़ है क्योंकि मार्केट में पांच एमजी आपको मिलेगा इसमें पचीस एमजी ग्रेंटी एस्ट्रेक्ट है कि अब ग्रेंटी से वेट लॉस होता वो लॉस होता यह मेरे को नहीं पता लेकिन दुनिया बोल लही है टीवी पे आ रहा है सिल्फा सिट्टी से ले करके और दीपिका पातुगों से ले करके सब लोग लगे हुए बड़े-बड़े स्टार की ग्रीन टी ग्रीन टी ग्रीन टी ग्रीन टी तो फाइव एमजी एगर ग्रीन टी वेट लॉस कर सकता है आप दिरा सोचिए एक टैबलेट के अंदर उसके ब है वेट लॉस के लिए और सेकेंड में तयार हो जाता है अगर आप मोटापा कम करना चाहते हैं अगर कोई बहुत ज़्यादा वेट गेन कर लिया है आधिक मोटापा सरीर का दुस्मन होता है सच में मोटे हो जाएंगे सारी बीमारी आ जाएगी ठराइड हो जाएगा उठन लूज किया है दो प्रोड़क्ट से अगर आप किसी को वेट लॉस कराना चाहते हैं तो आप उसमें ओके फिटनेस के साथ सा सुबह में हमारा सीबक फॉन लोगों का ऐसा रिस्पॉंस आया है कि सारी ये दो प्रोड़क्ट से एक महीन एक अंदर तीन केजी चार केजी बिन किसी एक्सरसाइज का बिना किसी योगा का उन्होंने वेट लॉस किया है देखिए जिसका वेट बहुत बढ़ा हुआ है सो केजी 110 केजी अगर आप उसको बोलेंग एक्सरसाइज करने के लिए तो उससे हो पाएगा पॉसिबल है तो पहले उसका वेट लॉस कराईए तब उसको बोले एक्सरसाइज किजिए मॉर्निंग वाक करिए तो उतने हेवी वेट में अगर वो दौरना सुरू कर दे दे देगा उठना बैटना मुस्क्राइज इतना वेट है उसका तो वेट कैसे पहले कम कराए यह दो प्रोड़क्स है और जो यह ओके फिटनेस आप देख लेता है उसका वेट तीन-चार केजी एक महीने कंदर हो जाएगा लेकिन लोग क्या करते है एक टाइम सी वक्षान लेंगे और एक टाइम ओके फिटनेस लेंगे भाई 24 फिट का आथ है आपका जो पेट की अंदर में जो इंटेस्टाइन है उसका लेंध कितना है 24 फिट औ और एक काप में आपको फिटनेस डाल लें 30 ml सी वक्षान डाल लें किसी कोने में भी जाकर रहे जाएगा उड़ा पास भी नहीं होगा 24 फिट में 30 ml कहां जाएगा इसलिए बोले जाता है कि जब भी आप सी वक्षान या कोई भी जूस इस्तमाल करिएगा उसका तरीका जान लेजिए सुबह खाली पेट उसको लेना है आप डिरेक्ट भी ले सकते हैं गरम पानी में आधा कप में मिला के ले सकते हैं लेकिन जब भी लीजिएगा कोई जू कफी नहीं लेना है और आधे घंटे बाद एक से दो गलास गरम पानी जरूर डालना है अंदर जरूर पीना है जूस पीकर के आधे घंटे बाद 15 मिनट बाद अगर आप पानी पीते हैं तो पूरे इंट्रेस्टाइन में वह जूस फैल जाएगा आपके टॉक्षिंस को बा तरीन रिजल्ट आपको मिल जाएगा वेट लॉस के लिए यह हमारा आज का चाय कोफी और बेवरेज का सब्सक्राइब था मैं आपको चाहूंगा किसका है कि वीडियो भी मेरे पास सायद आवाज आएगी तो ठीक है लेकिन मैं आपको दिखा दू कि ओके फिटनेस हमारा क किस तरीके से त्यार होता है कैसे आप इसको बना सकते हैं ना कोई प्रवब्लम आएगी आपको पानी गरम चाहिए पानी गरम का मतलब आप गलास में यह हमारा हुआ कर दो झाल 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 इस तरीके से आप इसको बना सकते हैं मेटा भोलिजम क्या होता है चैय पचे की किरी फ्रक्न में बढ़ जाए मेटा भोलिजम बढ़ जाे तो आप वैसे भी वेट लॉस कर सकते हैं तो बरे सारे वेट लॉस के चीजे हैं सी बक्षौन का इस्तमाल करिये, सुबा-सुबा, ओके हिटनेस का इस्तमाल करिये, सुबा-सुबा, खाली पेड भी ले सकते हैं, खाना-खाने के बाद ले सकते हैं, और पूरे दिन में एक दो कप अगड़ अस्व कफी पीते हैं, आपका stress, memory power, ताकत, बहुत महनत